कि नबश्कार दोस्तो दोस्तो आज हम परसेंटेज का नेस्ट वीडियो अप्लोड करने वाले हैं ये आपको पताने वाले हैं तो दोस्तो ध्यान से देखेगा आज का जो टॉपिक है वो है सर्वे वो है शर्वे ये दोस्तो reasoning का भी पार्ट है जिसे database के नम से आवा जाता है ये आपका math में भी पार्ट है percentage में आता है जिसमें जिसों survey कहते हैं या जिसमें survey करना होता है तो दोस्तो सबसे पहले आपको क्या करना है अगर मेरा channel आपने subscribe नहीं किया है तो please subscribe कर लीजिए आज का topic बस दोस्तो वीडियो लाज तक देखियेगा तभी आपका पूरा concept clear होगा आधा वीडियो देखने वाले आपका concept clear नहीं होने वाला है तो दोस्तो देखें survey क्या होता है दोस्तो survey कम से कम दो लोगों पर होता है minimum दो लोग तो होना ही चाहिए अधिक कितने भी हो तो दोस्तो देखते हैं माल लेते हैं दो लोगों पर शर्वे होना है एक math और एक English दो हैं एक math और एक English तो condition चाहर बनेगी या तो कोई math में pass होगा या अंग्रेजी में fail होगा या तो वो math में पहल होगा या अंग्रेजी में pass होगा या तो वो math में पहल होगा और अंग्रेजी में पहल होगा या तो वो math में पहल होगा या अंग्रेजी में पहल होगा तो दोस्तो अगर उसके पास दो subject हैं तो इतनी संभावना हैं बन सकती हैं इससे ज़्यादा संभावना नहीं बनेगी तो दोस्तों आप ज़राद में ये बता दिया कि इतनी संभावना बन सकती है अब हम एक डाइग्राम के थुरू इसका ट्रिक्स अन्रेट करते हैं जिससे आपके 15 टाइप के प्रस्नट एक ही ट्रिक से solve हो जाएगे बस दोस्तों वीडियो लास तक देखेगा तभी आपके concept clear होंगे तो दोस्तों अगर वीडियो आप लास तक नहीं देखते हैं मेरा वीडियो तो चल जाता है दोस्तों लेकिन आपको फाइदा नहीं मिल पाता है तो प्लीज मैं आपसे इक्वेस्ट कर रहा हूँ कि लास्ट वीडियो देखा करिये इसके बाद ही आपका पूरा कॉंसेट क्लियर होगा ये दोस्तो सिख्छा है कोई नाच गाना नहीं है कि थोड़ा साफ ने देख लिया और कमेंट्स कर दिया तो दोस्तो पूरा देखा करिये इसके बाद आपको हर एक टॉपिक हर एक कॉंसेट इक्टम क्लियर हो जाएगा आई दोस्तो देखते हैं इसे माल लेते हैं को देर के लिए 100% लोग कि इस डाइग्राम में किते परसंट लोग है 100% लोग है और यहां पर वो लोग बैठेंगे M- में जो क्या होंगे फेल किसमें फेल मैथ में फेल और यहां पर वो लोग बैठेंगे हम जो होगे इंग्लिस में फेल जो होगे इंग्लिस में फेल E का मतलब पास E- का मतलब फेल फेल आप दोस्तों देखेंगे, ये वो लोग होंगे, जो हमारे math में pass और English में pass होंगे, इसको में लिख देता हूँ, दोनों में pass, ये वो portion होगा, इस diagram का, जहां दोनों में pass, अब ये जो diagram होगा, इसमें दोस्तों क्या होगा, केवल में pass और केवल अंग्रेजी में fail, इसमें केवल की condition लगती है, क्या लिख सकते हैं, केवल में pass, या इसी को कह सकते हैं, केवल इंग्लिस में fail, ये केवल की condition आती है, इसे कह सकते हैं, केवल में pass, या कह सकते हैं, केवल अंग्रेजी में fail, और दोस्तों जो यहां और मैथ में पेल इसको भी लिख सकते हैं केवल इंगलिस में पास जो केवल अगरेजी में पास होगा वो यहां बैठेगा या इसी को कह सकते हैं केवल मैथ में पेल केवल मैथ में पेल यहां पर बैठते हैं लोग वो क्या होता है मैथ में पेल इंगलिस में पेल इनको कह सकते दोनों में दोनों में फेल यह लोग बढ़ेंगे जो दोनों में फेल अब यह हैं से दोस्तों एक Qeache se किस गाई ग्राम से किते टाइप के प्रस्न मन गए एक दो तीन चार पांच साथ आठ नौ दस घ्यारा बारा तेहा चबा पंदरा लगभब 15 टाइप के प्रस्ट के सरवे से एक लाइन में आंसरा जाये करेगा दोस्तों तो बस वीडियो लाज कर देखिए तभी कॉंसेट क्लियर होगा अब दोस्तों हमें यहाँ पर इसी में फारूला जनरेट करते हैं तोड़ा से प्लेस बना लेते हैं यहाँ प्लेस बना लेते हैं यहाँ प्लेस बना लेते हैं अब देखिए कि अब यहाँ से हमको ट्रिक बना ली है दोस्तों ट्रिक क्या बनती है दोनों में पास यहाँ देखिए डापलों है English में pass plus math में pass plus दोनों में pass बरावर math में pass, English में pass और दोनों में fail, क्या होगे? दोनों में fail, e में fail और इसमें fail और minus 100. यह बराबर this plus this plus this minus this तो यहां पर किपता हो जाएगा एक दोस्तों हमार अंड्रिट इसे यह जलेट हो जाएगा तो लब रसे बार समा लिए मैं इसको लेंगेज फोर में आप देख लीजिए अपनी नोट्स में दोनों में पास यह देखे यह वाला पॉर्शन यह वाला पॉर्शन दोनों में पास बराबर इंगलिस में पास यह इंगलिस में पास प्लस मैथ में पास मैथ में पास प्लस दोनों में यह है दोनों में फेल यह दोनों में फेल माइनस हंड्रिट एक फार्वला बना लिए दोस्तों इत्री खस्म और बनानी है ये प्लस ये प्लस ये प्लस ये बराबर ये ये नहीं बना देता हूँ तो यहां पर क्या हो जाएगा यहां से लिए चाहिए यहां से लिए दोनों में मैठ में पास इंग्लिस में पास ये प्लस ये English में pass, केवल English में pass, केवल Math में fail, plus ये plus ये plus ये, यहाँ पर Math में pass, English में fail, plus ये बरावर ये, उसर ये plus ये plus ये plus ये, और यहाँ पर दोनों में fail, यहाँ दोनों में fail, is equal to hundred, एक दोस्तों हमारी trick ये बज़न देट हो गई, ये दो trick आपको याद रखी हैं, एक पानुला का है, मैं फिर से बता दे रहा हूँ, फंद्रह ठाइप के प्रसनाप पे solve हो जाएंगे, देखो दोस्तों, दोनों में pass, बरावर Math में pass, sorry, English में, फिर से देखो, दोनों में pass, बरावर, English में pass, Math में pass, दोनों fail, माईजा समगे, एक trick बन गई, दूसी trick ये प्लस ये प्लस ये प्लस ये बरावर है, देखो, ये प्लस ये प्लस ये प्लस ये प्लस ये बरावर है, इसको जोड़ दो, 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 इसको आप दोस्तों 12-15 टाइब के प्रस्ट आपको केवल अगर आपने ये डाइग्राम समझ लिया तो आपके 15 टाइब के प्रस्ट बड़े आसानी से सरवे के सौर्व हो जाएंगे तो आएए दोस्तों अब हम स्टार्ट करते हैं कोश्चन देखे दोस्तों इसमें एक चीज थोड़ा सहौर समझ लिए कि क्या करते हैं कि ये वाला जो प्रस्ट है ये इंगलेस केवल पास इसमें से ये पॉर्शन गटाते हैं तो ये पॉर्शन गयात होता है अगर ये अंग्रेजी में पास वाले इन दोनों पास वालों में से गटाएंगे तो ये मात प्राप्त होगा और इसमें से अगर ये गटाएंगे इसमें से ये पॉर्शन गटाएंगे तो ये प्राप्त होगा कहने का मत्तब है कि गणत में जितने लोग पास होंगे उसमें से दोनों पास वाले को गटा दोगे तो केवल गणत वाले को पास होंगे इसमें से ये गटा के ये मिलता है इसमें से ये गटा के ये मिलता है इसमें से ये गटा के ये मिलता है गलिव दोस्तों अब देखते हैं कोशन देखते हैं पहला कोशन स्टार्ट करते हैं एक परिक्षा में पचातर परसेंट विद्यार्थी गड़त में तथा तो कितने परसेंट विद्यार्थी अंग्रेजी में उत्रिन हुए यादि 10% विद्यार्थी दोनों विद्यार्थी दोनों विद्यार्थी केबल गड़त में पास हुए याँ पूछ लेगा कितने परसेंट विद्यार्थी अंग्रेजी में पेल हुए तो जित्ते कोशन सब आप निकाल पाएंगे तो देखे दोस्तों कैसे इसमें दो सब्द हैं मैथ और इंग्लिस तो हमने मैथ और इंग्लिस अभी एक डाइग्राम आपको जस्ट उपर बताया है माल लेते हैं इस डाइग्राम में कितने परसेंट लोग हैं 100% विद्यार्थी गड़त में तो गड़त कहां है 55% विद्यार्थी गड़त में पास हुए तो बताओ दोस्तों फेल किते हुए तो यहां पर 25% फेल हुए होगे 35% फेल हुए होगे फेल किते हुए 35% दोनों को जोड़ विद्यार्थी तो दोनों में 10% विद्यार्थी तो दोनों में पास बराबर उपर देखे लिखा है यह बराबर यह प्लस यह प्लस यह माइनस यह तो यहां फेल लगा देते हैं क्या हो जाएगा math में पास, English में पास वराबर यह कितना हो जाएगा 65, 75, 10, minus 100 अब दोस्तों इसको जोड़ देते हैं कितना हो जाएगा 60, क्या हो जाएगा यहां कितना हो जाएगा दोस्तों अब यहां देखो जोड़ना है सब कुछ नहीं करना यहां पर जोड़ना कितना हो जाएगा ये हो जाएगा हमारा फचास तो ये कितना हो जाएगा हमारा फचास एपके सफसेंट कितना हो जाएगा 50% बिद्वे जाएगा 50% और केवल अगर यह पूछ ले तो इसमें से इवर इसको घटा देंगे तो यह मिलेगा तो यहां से सो घटाएंगे तो किता परसेंट हो जाएगा 15 परसेंट यह यह वारा क्या हो गया एदेके दोस्तों, यह पता, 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 यह पता. सारे question के answer आपड़ेंगे, कितने percent विद्द्यार थी ? दोनों पिश्रह में उत्रिण हुएãy 50%, यह दोनों वाले होते हैं. कितने percent विद्द्यार थी ? केवल वेलत में केवल वेलत यह होते हैं इस टाइब से, दोस्तो क्या कहा रहा है ? एप कर इच्छा में 70 % विद्यारथी अंग्रेजी मों उत्रिन हुए है तु दिएखे, उत्रिन अंग्रेजी वाले यहां रखते हैं, तो 70 % अंग्रेजी मों उत्रिन हुए तो fail किते हुए हूने 30% fail वे होंगे क्लिक उत्रन हुए और 20% бли-ढ़ियाटी गड़त में अनुत्रन हुए अनुत्रन मत्तव fail तो 20% अनुत्रन फेल वाले उपर गाते हैं तो बताव PAS किते हुएrete हुए तो जब 20% fail होगा तो 80% पास होगे होगे यदि 10% विद्यार्थी दोनों विसाय में उत्रिन हुए हो और 300 विद्यार्थी दोनों विसाय में उत्रिन हुए हो कुछन के लिए खेता हुए हुए इनकी संख्या आढ़ी गिविल है। जो दोनों में पास है इनकी संख्या आढ़ेड़ी 300 कुश्य में गिविल है। अब दोस्तों इसको निकाल लेते हैं, तो कह रहा है, विद्ध्यारत में कुल संख्या कितनी थी, गर्द में किते पास, मैंथ में किते पास, एंड डॉट डॉट सुलान, सब को शल्पंद्रा टाइप दे, तो देखें, ये निकालने के लिए, हमने आपको क्या बताया था, कि ये पॉर्शन जब निकालना है, तो ये प्लस ये प्लस ये माइनस ये, तो अगर ये निकालना है, ये पास, ए पास, तो सतर ये असी कितना हो जाएगा, सतर प्लस असी ये प्लस ये प्लस ये प्लस ये, प्लस दस माइनस सो, तो यहां से कर देंगे आट्वी सोला, तो सोला मेंसे गटाएंगर 15% 60% तो यह क्या दोस्तो आ गई 60% इंपरी संख्या कित्ती हो गई 60% और 60% जब यह आ गया तो बताइए इस में सब्सक्राइब यह लेस्ट कर देंगे तो यह मिलेगा तो 70 मेंसे 60 जा गपित्ता बचा 10 यह मिलेगा और इस में गता देंगे तो दोस्तों यह किता मिला 20% मिला देखे सारी वैलुमिकल के बाहर हो गई अब मैं क्या कह रहा है कि यही 60% किसको इंडिकेट कर रहा है तरसा रहा है 300 को दोस्तों 60% दरशाया बराबर 300 को तो 1% दरशाया बराबर जिस से इस केंसल आओ नहीं कर देता हूं पूरा ये किता साथ हो जाए दिस केंसल आओ उच्छे पंचे तीस यहीं कि एक परशेंट दरसाएगा बराबर कितने को पांच को या आप ऐसे कर सकते हैं अगर इसमें हम पांच से बुड़ा कर दें तो यह बन जाएगा यही इस कोश्यन की क्या हो गई की हो गई या चाभी हो गई गलब यही स्कुश्यन की दोस्तों की हो गई अब जो भी कुश्यन आप से उच्छा जाए उसमें पांच से उठा करके बुड़ा लगा दीजे वहीं हमारा आंसर हो जाएगा प्रेर दोस्तों तो आईए देख लेते हैं कि अब हमें संक्या कितनी हैं बाद 누ेट में कितने बिद्ध्यार थी पास हुँ आप यहां, आप यहां देखू, केवल अंग्रेजी में घित्ते परसेंट विपध्द्रती पास हुए तो केवल अंग्रेजी में यह वाला होता है न इसको कह सकते है केवल अंग्रेजी में पास या केवल गडिक में फेल तो दीकता है 10 wa 10 into 5 से बुड़ा कर दीजे यह दोसको कित्ते हो गए 50 ओग हुएए कि अगर दोनों में इतने बिद्यार्थी खेल हुए तो दोनों में वाली यहां होते हैं, 動 aussi 10 एंटू की से बुढा कर दीजे 50 लोग खेल हुए होगी कोई और भी पूछ ले कह दे केबल ब्रड़त में केबल ब्रड़त में पास तो केबल ब्रड़त वाले होते हैं तो किता हो जाएगा 20 इंटू 5 यह अंसर हो गया कोई कह दे कि मैथ में किते परसंट विद्यार्थी खेल हुए त सब्सक्राइब कर दीजेगा वही हमारा आंसर हो जाएगा दोस्तों कितनी है तो दोस्तों कम से कम का मतलब है यह देखो दो में से एक में तो हुआ ना कम से कम एक तो 10 यह दोनों में पास है लेकिन कम से कम एक होता है तो यह भी खाउंट होगा 60 प्लस यह करा कम से कम यह खिता होगा 20 इसी को गुणा कर देंगे तो 90 इंटू 5 से गुणा कर दीजेए ऊट रहर यह अंसर हो जाएगा कम से कम एक विसार में फेल वने वाले तो एक विसार में फेल वने वाले कौन से 10 यह COUNTA होगा 20 यह भी COUNTA होगा और यह भी COUNTA होगा 10 20 30 और 1 40 40 x 5 होगए तो कम से कम अगर कुछ ले तो विया माठ दीजेगा आयो दोस्ते से और एक कोशन और देख लेते हैं